नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Roman Numerals. तो आज हम सीखने वाले हैं रोमन अक्षर को, Hindu Arabic numerals. Hindu Arabic numerals क्या होता है? One, five, ten, fifty, hundred, five hundred, thousand. इसके बाद हम जानेंगे रोमन सिंबल्स Numerals, ठीक है। तो रोमन सिंबल में हिंदू अरेबिक को कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है? तो वन को आई में रिप्रेजेंट किया जाता है, फाइव को वी में, टेन एक्स में, fifty L, hundred C, five hundred D और थाउजेंड को एम में, ठीक है। इसके कुछ रूल्स हैं, इसके बेसिकली तीन रूल्स होते हैं। सबसे पहला रूल हो जाता है कि आई जो कि वन है, एक्स जो कि टेन है, सी जो कि हंड्रेड है और एम जो कि थाउजेंड है, इन चारों को can be repeated, ये चारों को रिपीट किया जाता है, ठीक है। Only I, X, C, M can be repeated. Rule number two देखते हैं। वी जो कि फाइव है, एल जो कि फिफ्टी है, डी जो कि फाइव हंड्रेड है, आर नेवर रिपीटेड, ये तीनों रिपीटेड नहीं है, ठीक है। इसके तीसरा रूल होता है कि जो भी सिंबल है उसे हम मैक्सिमम थ्री टाइम्स यूज कर सकते हैं। No symbol can be repeated more than three times, उससे ज़्यादा हम उसे इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल देख लेते हैं। वन, तो वन के लिए आई लिखते हैं, है ना। टू, टू के लिए डबल लिखेंगे, आई को एक बार और रिपीट किए। थ्री के लिए फिर इसे तीन बार लिखेंगे, थ्री टाइम्स रिपीट हो रहा है ये आई, ठीक है। लेकिन जब हमें फोर लिखना है तो फोर के लिए हम क्या करेंगे, थ्री टाइम्स आई हम तो यहाँ यूज़ किए हैं तो इसमें फोर भी कर सकते हैं। फोर लिखने के लिए वन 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 वन, जैसे इसमें किए वन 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 तो ये थ्री बन गया, वन वन टू हो गया, वन तो वन बन गया। और फोर के लिए वन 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 नहीं कर सकते हैं, ये गलत हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये फॉर्मूला थ्री है कि no symbol can be repeated more than three times, तीन बार से ज़्यादा हम किसी भी सिंबल का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, समझ गए। तो चलिए अब नंबर्स लिखते हैं। वन के लिए क्या लिखेंगे, वन के लिए वन आई लिखेंगे, ये हो गया वन। टू के लिए तो टू टाइम्स आई लिखेंगे, थ्री के लिए क्या करेंगे? थ्री टाइम्स आई लिखेंगे। ठीक है, अब जैसे कि हम पहले ही सीखे हैं, किसी भी सिंबल को थ्री टाइम्स से ज़्यादा इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तब हम फोर के लिए क्या करेंगे? पहले देखेंगे कि फाइव के लिए हम क्या सीखे थे, फाइव को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। तो फाइव को हम भी से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, तो फाइव भी फाइव हो गया है, तो फाइव के पहले जब हम आई लिख देंगे वन, तो फाइव माइनस वन फोर हो जाएगा। ठीक है, अब फाइव के लिए वी, सिक्स के लिए पहले फाइव, उसके बाद वन, मतलब आई, वी आई हो गया सिक्स। उसी तरह से सेवन के लिए क्या करेंगे? वन तो रिपीटेड है, आई रिपीटेड है, तो one, one I, two I, तो हो गया फाइव सिक्स सेवन। एट के लिए क्या करेंगे? तो अभी सिर्फ टू टाइम्स ही यूज हुआ है आई, उसे थ्री टाइम्स यूज कर सकते हैं, तो वी आई आई आई। ठीक है, हो गया eight, five six seven eight. Nine, nine के लिए क्या करेंगे? अब तो ये थ्री टाइम्स यूज हो चुका है, अब हम यहाँ पास भी और फोर आई नहीं लिखेंगे क्योंकि वो थ्री टाइम्स ही यूज करना था। अब हम क्या करेंगे? टेन कैसे रिप्रेजेंट होता है? टेन कैसे रिप्रेजेंट होता है? एक्स से। तो अब हम यहाँ लिखेंगे एक्स और एक्स के पहले आई लिख देंगे, तो वो एक्स टेन में वन माइनस हो जाएगा, तो हो गया नाइन। ठीक है, अब टेन के लिए एक्स, ये इसका सिंबल है। इलेवन के लिए क्या करेंगे? तो पहले लिखेंगे टेन, उसके बाद लिखेंगे वन, हो गया इलेवन। ट्वेल्व के लिए क्या करेंगे? तो पहले लिखेंगे एक्स, उसके बाद one two double I. Thirteen के लिए क्या करेंगे? एक्स आई आई आई। ठीक है, टेन इलेवन ट्वेल्व थर्टीन। अब फोर्टीन आया है, फोर्टीन के लिए क्या करेंगे? सबसे पहले तो हम टेन लिखेंगे, फोर के लिए आई वी, तो ये हो गया फोर्टीन। फिफ्टीन के लिए क्या करेंगे हम? सबसे पहले लिखेंगे टेन और वी, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन। नाइनटीन के लिए क्या करेंगे? टेन, फिर ट्वेंटी और उसके बीच में लिख देंगे, इस टेन के पहले लिख देंगे वन, नाइन। ठीक है, तो टेन और नाइन नाइनटीन। और ट्वेंटी के लिए क्या करेंगे? एक्स तो रिपीटेड है, रूल वन में है, एक्स रिपीटेड है, तो एक्स को ten ten twenty. Twenty one कैसे लिखेंगे? X X one. Twenty two X X one two. Twenty three के लिए X X one two three, twenty three. Twenty four के लिए क्या करेंगे? Twenty four. Twenty five के लिए क्या करेंगे? Ten twenty five. Twenty six ten twenty five one six, twenty six. Twenty seven ten twenty five six seven. Ten twenty five six seven eight, twenty eight. Twenty nine के लिए क्या करेंगे? सबसे पहले तो ट्वेंटी लेंगे, ट्वेंटी और नाइन, तो ट्वेंटी नाइन। थर्टी के लिए टेन ट्वेंटी थर्टी, ठीक है। Thirty one ten twenty thirty one, ten twenty thirty one two, ten twenty thirty one two three, thirty three. Thirty four ten twenty thirty ये हो गया four, thirty four. Thirty five कैसे लिखेंगे? Ten, twenty, thirty five. Thirty six, ten, twenty, thirty five, six. Thirty seven, ten, twenty, thirty five, six, seven, thirty seven. Thirty eight कैसे लिखेंगे? Ten, twenty, thirty five, six, seven, eight. Ten, twenty, thirty nine, thirty nine. Forty के लिए हमें पहले फिफ्टी लिखना होगा, ठीक है। तो फिफ्टी कैसे लिखाता है? फिफ्टी एल से लिखाता है। तो एल के पहले हमें, फिफ्टी के पहले हमें टेन माइनस करना है, ठीक है। तब हमारा हो गया फोर्टी। एक्स एल फोर्टी होता है। फोर्टी वन कैसे होगा? तो ये हो गया forty one, forty two, forty two, forty three, forty one, two, three, forty three. Forty four कैसे लिखेंगे? ये हो गया फोर्टी, पहले I one और फाइव, हो गया फोर्टी फोर। फोर्टी फाइव कैसे लिखेंगे? Forty five, forty six, forty five, six, forty six, forty seven, forty five, six, seven, forty seven, forty eight, forty nine. Forty nine कैसे करेंगे? ये हो गया फोर्टी नाइन। पहले फोर्टी लिखे, फिर नाइन लिखे, फोर्टी नाइन। फिफ्टी, फिफ्टी के लिए क्या होता है? एल, ठीक है। और फिफ्टी वन के लिए L I, fifty one, fifty two, fifty three, Fifty four, fifty five, fifty six, fifty five हो गया, L fifty V five, fifty six, fifty seven, fifty five, six और ये सेवन, फिफ्टी एट, फिफ्टी नाइन, ये हो गया फिफ्टी, अब nine, fifty nine, sixty, sixty के लिए क्या करेंगे, एल हो गया फिफ्टी और टेन, टेन हो गया हमारा X, sixty, sixty one, sixty two, sixty three, sixty four, sixty five, sixty six, sixty seven, sixty eight, sixty nine, seventy. Seventy कैसे लिखेंगे, fifty, sixty, seventy, seventy one, fifty, sixty, seventy one, seventy two, fifty, sixty, seventy one, two, seventy three, fifty, sixty, seventy one, two, three, seventy four, fifty, sixty, seventy one, और फाइव हो गया फोर। फिफ्टी, सिक्सटी, सेवेंटी और फाइव, सेवेंटी फाइव। सेवेंटी सिक्स के लिए क्या करेंगे? Fifty, sixty, seventy, five, one, six. Six, fifty, sixty, seventy, five, six, seven, seventy seven. Fifty, sixty, seventy, five, six, seven, eight, seventy eight. Seventy nine कैसे लिखेंगे? फिफ्टी, सिक्सटी, सेवेंटी और ये हो गया नाइन, सेवेंटी नाइन। एट्टी के लिए क्या करेंगे? Fifty, sixty, seventy, eighty. Fifty, sixty, seventy, eighty, one. इसमें तीन बार रिपीट हो गया है टेन, उसके बाद वन। एटी टू के लिए एक फिफ्टी लेंगे, फिर ten, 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 one, two. Fifty, sixty, seventy, eighty, one, two, eighty two. Eighty three के लिए fifty, sixty, seventy, eighty, one, two, three. Eighty four के लिए क्या करेंगे? Fifty, sixty, seventy, eighty, four. Eighty five के लिए फिफ्टी, सिक्सटी, सेवेंटी, एट्टी और ये फाइव, एटी फाइव। एटी सिक्स के लिए fifty, sixty, seventy, eighty, five, six, eighty six. Eighty seven, fifty, sixty, seventy, eighty, five, six, seven, eighty seven. Eighty eight के लिए क्या करेंगे? Fifty, sixty, seventy, eighty, five, six, seven, eight, हो गया एटी एट। एटी नाइन के लिए क्या करेंगे? सबसे पहले एटी लिखते हैं, फिफ्टी, सिक्सटी, सेवेंटी, एट्टी और ये आ गया हमारा नाइन, एटी नाइन। नाइन्टी के लिए क्या करेंगे? पहले जाएंगे टेन के, हंड्रेड के पास। हंड्रेड किस सिंबल से रिप्रेजेंट होता है? तो वो है सी। तो सी, सी हो गया हंड्रेड, तो हंड्रेड में कितना माइनस करेंगे तो नाइन्टी आएगा, टेन। तो हम यहाँ लिख देंगे सी के पहले टेन, तो हो गया नाइन्टी। अब नाइन्टी वन, तो एक्स सी वन, Ninety two X C double I. Ninety three X C first I second I triple I. Ninety four X C I V. Ninety five X C, ये हो गया नाइन्टी और वी हो गया नाइन्टी फाइव। नाइन्टी सिक्स के लिए क्या करेंगे? एक्स सी फाइव वन। सबसे पहले क्या लिखेंगे नाइन्टी सेवन के लिए? X C five six seven, ninety seven. Ninety eight X C five six seven eight, ninety eight. Ninety nine के लिए क्या करेंगे? एक्स सी और नाइन लिखना है क्योंकि यहाँ थ्री टाइम्स वन यूज हो चुका है, तो अब इसमें लिखेंगे नाइन। हंड्रेड। फाइनली हम हंड्रेड तक पहुँच गए हैं, तो हंड्रेड को रिप्रेजेंट करने वाला सिंबल कौन सा है? सी। ठीक है, सी लिख दिए, हमारा हंड्रेड हो गया। अगर ये वीडियो आपके बच्चों के लिए यूज़फुल है तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।